Hello students, welcome to the Gyan Ganga Academy's interactive classes. यह हमारी हिंदी की पाठ्यपुस्तक रिमझिम भाग एक है और आज का हमारा टॉपिक है पाठ नौ, बंदर और Gilhari. यह एक कहानी है, परंतु इस कहानी से पहले एक कविता, मकड़ी, ककड़ी और लकड़ी। यह कविता मात्र पढ़ने के लिए और समझने के लिए है, साथ ही साथ रीडिंग प्रैक्टिस के लिए है। चलिए पढ़कर देखते हैं कविता को कैसे पढ़ना है, ध्यान से देखेंगे। मकड़ी, ककड़ी, लकड़ी, हमने तीन चीजें देखी। हमने तीन चीजें देखी, दादा तीन चीजें देखी। एक बच्चा अपने दादाजी को बता रहा है, क्या क्या बता रहा है, चलिए देखते हैं उसने कौन कौन सी तीन चीजें देखी। एक डाल पर थी एक मकड़ी, लकड़ी पर बैठी थी मकड़ी, मकड़ी खा रही थी ककड़ी, लकड़ी मकड़ी ककड़ी, मकड़ी ककड़ी लकड़ी, ककड़ी लकड़ी मकड़ी। ये सभी तीनों के तीनों एक दूसरे के राइमिंग वर्ड या मिलते जुलते शब्द हैं। बच्चा आगे कहता है, हमने तीन चीजें देखी, दादा तीन चीजें देखी, एक खेत में थी कुछ बालू, बालू मीन्स रेत, बालू पर बैठा था भालू। फिर बालू माने रेत और भालू उसका राइमिंग वर्ड या मिलता जुलता शब्द है। भालू खा रहा था आलू, ये भी मिलता जुलता है, भालू, आलू और बालू। देखिए फिर से बताएगा आपको कि बालू, भालू, आलू, भालू, आलू, बालू, आलू, बालू और भालू। हमने ये तीन चीजें देखी और ये तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं कि एक भालू है, ये आलू खा रहा है, है ना, और ये मकड़ी है जो कि ककड़ी खा रही है। तो ये कविता है, इसे अच्छे से पढ़ेंगे और रीडिंग प्रैक्टिस करेंगे, साथ ही साथ शब्दों को अच्छे से पढ़ने की अभ्यास भी करेंगे। हमने तीन चीजें देखी, दादा तीन चीजें देखी, एक डाल पर थी एक मकड़ी, लकड़ी पर बैठी थी मकड़ी, मकड़ी खा रही थी ककड़ी, लकड़ी मकड़ी ककड़ी, मकड़ी ककड़ी लकड़ी, ककड़ी लकड़ी मकड़ी। हमने तीन चीजें देखी, दादा तीन चीजें देखी, एक खेत में थी कुछ बालू, बालू पर बैठा था भालू, भालू खा रहा था आलू, बालू भालू आलू, भालू आलू बालू, आलू बालू और भालू। राइट।
गुड। अब चलिए जो बंदर और Gilhari करके कहानी है उस पर चलते हैं। ये कहानी है बंदर की, जो कि एक पेड़ पर बैठा है, और एक Gilhari. क्या करते हैं ये दोनों के दोनों, क्या होता है इनके साथ, चलिए इस कहानी में देखते हैं। बंदर और Gilhari. एक बंदर पेड़ पर बैठा था। बंदर की पूंछ बहुत लंबी थी, इतनी लंबी थी कि जमीन ज, जमीन पर लटक रही थी। एक Gilhari जमीन पर उछल कूद कर रही थी। अचानक उसे पूंछ दिखाई दी। उसने सोचा, यह झूला कहां से आ गया, थोड़ी देर पहले तो नहीं था। अब उस Gilhari ने क्या सोचा उस पूंछ को देखकर कि जैसे कोई झूला हो। वह पूंछ पर चढ़कर झूलने लगी। बंदर को गुदगुदी हुई। उसने नीचे देखा, वह हंसकर बोला, बहन Gilhari, यह क्या कर रही हो? मुझे गुदगुदी हो रही है। Gilhari चौंकी, चौंकी मतलब आश्चर्य में पड़ गई, अरे ये कैसे आवाज आई? बंदर भैया, यह तुम हो? मैंने तो तुम्हारी पूंछ को झूला समझकर झूल रही थी। बड़ा मजा आ रहा था। और Gilhari हंसती हुई पेड़ की डाली पर चढ़ गई। तो ये कहानी थी जिसमें Gilhari ने बंदर की लटकती हुई पूंछ को झूला समझकर उसमें झूला झूला था। राइट स्टूडेंट्स, चलिए कुछ और आगे दिया है इस पार्ट में, उसको भी देखते हैं। गप्पें, गप्पें क्या होता है? इधर उधर की बातें करना, है ना, उन्हें बोलते हैं गप्पे मारना। अब जैसे बंदर की पूंछ लंबी थी, इतनी लंबी थी, इतनी लंबी जैसे सड़क। चूहे की मूछ इतनी घनी थी, इतनी घनी थी, इतनी घनी थी जैसे, यहां पर आपको भरना है। अब घनी क्या होता है? जो बहुत बहुत पास पास होती हैं, जैसे, तो अब यहां पर आपको भरना है, जैसे उन्होंने भरा कि इतनी लंबी, इतनी लंबी, जैसे कि सड़क एक लंबी सी होती है, ऐसी आपने घनी चीज कोई ढूंढनी है और वो यहाँ पर लिखना है कि कौन सी घनी चीज उसकी पूंछ की जैसे हो सकती है। अगला देखते हैं क्या कहता है। भालू इतना मोटा था, इतना मोटा था, इतना मोटा था जैसे कि कुछ भी हो सकता है, जैसे बक्सा या कुछ भी आप लिख सकते हो जो आपको लगता है कि मोटा सा हो सकता है। ऊंट इतना ऊंचा था, इतना ऊंचा था, इतना ऊंचा था जैसे कि कोई पेड़ कह दो, है ना, कुछ भी आप कह सकते हो जो ऊंची चीज का आप इसे क्या बोलते हैं, तुलना करना। जैसे कहते हैं ना कि यह इतना सुंदर है, इतना सुंदर है जैसे कि जैसे कि चंदा मामा, है ना? जैसे कि यह बहुत होशियार है, बहुत होशियार है। जैसे कि वेरी गुड इसे सब आता हो। इसी प्रकार से बोलते हैं तुलना करना, है ना? आगे कहते हैं चूहिया इतनी छोटी थी, इतनी छोटी थी, इतनी छोटी थी, जैसे कि कोई छोटी सी चीज़ से हम तुलना कर सकते हैं। जैसे कि मान लेते हैं हमारी रबड़ की जितनी, जो इरेजर होता है ना हमारा, उतनी, या आप कह सकते हो कंचे के जितनी, या आप कोई, हो सकता है कि कोई छोटी सी और कोई चीज़ आपको लग सकती है। कुत्ते की पूंछ इतनी टेढ़ी थी, इतनी टेढ़ी थी, इतनी टेढ़ी थी, जैसे कि रस्सी कह लो आप, जैसे रस्सी टेढ़ी मेढ़ी सी होती है, या किसी और चीज़ को कह सकते हैं आप, राइट। अब वो कहता है कोयल की, अब यहाँ पर आप अपनी मर्ज़ी से लिख सकते हो कि कोयल की क्या आवाज़ कहते हैं, है ना। कोयल की आवाज़ इतनी क्या थी, आवाज़ कैसी होती है कोयल की? मीठी, इतनी मीठी थी, इतनी मीठी थी जैसे कि मिश्री या चीनी या रसगुल्ला, जो भी मीठा होता है हम उससे कर सकते हैं, राइट स्टूडेंट्स। अब है गुदगुदी। कहानी में बंदर को गुदगुदी हुई, अपने दोस्त को गुदगुदी करो। पेट पर, पीठ पर, गर्दन पर, हथेली पर, तलवे पर क्या हुआ? अब खुद को गुदगुदी करके देखो, अब क्या हुआ। अब ये अलग अलग चीजें क्या दी उन्होंने, पेट पर, पीठ पर, गर्दन पर, ये क्या है? शरीर के अंगों के नाम है। तलवा किसे बोलते हैं? जो पैर के निचला हिस्सा होता है, जो जमीन से टच होता है, उसे बोलते हैं तलवा, ठीक है ना। तो अब तलवे पर अब क्या होगा दोस्तों, गुदगुदी लगेगी। अब ऐसे ही गुदगुदी आप खुद को करिए और देखिए क्या होगा, क्या होगा, आपको भी गुदगुदी लगेगी, राइट। अब कहता है क्या करोगे, कब क्या करोगे, इसे पढ़ते हैं। Gilhari ने बंदर की पूंछ से झूला झूला, तुम इन चीजों से क्या क्या करोगी या करोगे, करके दिखाओ। अब जैसे Gilhari ने तो बंदर की पूंछ से क्या झूल लिया था, झूला। आप क्या करोगे अगर आपको क्या मिले, रुमाल। रुमाल मिलेगा तो आप क्या करेंगे, अपना फेस साफ कर सकते हैं, है ना, और अपने हाथ साफ कर सकते हैं, और हम लंच बॉक्स के साथ भी अपने एक हैंकी लेके जाते हैं ना, जिसे हम नीचे बिछाते हैं टेबल पे, और उसके बाद हम उसके ऊपर अपना लंच रखकर लंच करते हैं, है ना। तो इस तरीके से हम रुमाल से, और रुमाल से कोई खेल भी खेल सकते हैं, राइट। अब पेंसिल से क्या करेंगे, हम कोई चित्र बना सकते हैं, अपना होमवर्क कर सकते हैं। फुट्टा, अब ये फुट्टा नहीं लिखा है, फुटा, क्या लिखा है, फुटा। अब फुट्टा होता तो एक टाउ और होते हैं नीचे, तो ये फुटा, फुटा मीन्स स्केल। स्केल से क्या कर सकते हैं आप, कोई लाइन खींच सकते हैं, है ना, और कहीं अपने दोस्त को पिटाई भी खेल खेल में कर सकते हैं या और कोई चित्र इस स्केल के साथ या फुट्टे के साथ बना सकते हैं मिलकर। राइट स्टूडेंट्स क्या क्या? तुम तो इतनी सारी चीज़ें खाते हो, जैसे दूध भात। भात मीन्स चावल, ठीक है ना? तो यहाँ दूध के साथ चावल भी खाते हैं, संतरा, केला, इसके अलावा तुम और क्या क्या खाते हो? अलावा मीन्स ये तो इन्होंने बता दिए दूध, भात, संतरा, इस, इनको छोड़कर और कौन कौन सी चीज़ें तुम खाते हो, उनको यहाँ पर लिखोगे। अब क्या क्या खाते हो? भाई कोई टॉफ़ी, चॉकलेट, है ना? कोई मनपसंद सब्ज़ी, कोई रसगुल्ला, कोई हलवा, है ना? कोई और फल आप यहाँ पर लिख सकते हैं। मुझे तो दूध भात पसंद है है ना? अब वो कहते हैं Gilhari क्या क्या खा लेती होगी। अब Gilhari क्या क्या खा लेती होगी? Gilhari को नट्स बड़े अच्छे लगते हैं, मूंगफली, अखरोट, ये सब बहुत पसंद है। साथ ही साथ आप कुछ भी दे दो, वो आम भी खा लेगी, है ना, और गाजर भी खा लेगी, सेब कुछ भी खा लेगी, वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। बंदर क्या क्या खा लेता होगा? ठीक ऐसे ही बंदर भी कुछ भी खा लेता है, रोटी, प्रसाद, आपने देखा होगा मंदिरों में कई बार वो आपके हाथ से छीन लेता है, है ना। तो ऐसे ही बंदर क्या क्या खा सकता है वो लिखेंगे, जैसे केला, फल, सब्जी, कुछ भी खा लेगा, है ना। कौन कौन मैं बहुत उछल कूद करती हूँ। अब आपने बताना है कि जानवरों में कौन कौन उछल कूद करता होगा। कौन कौन उछल कूद करता है जानवरों में। अब नीचे कुछ जानवरों के नाम लिखे गए हैं, जैसे गाय, शेर, गधा, Gilhari, खरगोश, बिल्ली, चूहा, कुत्ता। अब कौन कौन है जो उछल कूद कर सकते हैं उनके नाम आप यहाँ पर लिखेंगे, और कौन कौन ऐसे हैं जो उछल कूद नहीं कर सकते उनके नाम आप यहाँ लिखेंगे। इसे खुद करके देखेंगे एक बार, ठीक है ना। अपने आप दिमाग लगाएंगे कि कौन करता है कौन नहीं करता। नीचे उन जानवरों की फोटो आपको दी हुई है, राइट स्टूडेंट्स। तो ये थी हमारी कहानी बंदर और Gilhari. मुझे लगता है आपको मजा आया होगा और खूब रीडिंग प्रैक्टिस अपने घर पे करेंगे। That's all for today. Have a good day.
I hope you enjoyed our video. Thanks for being with us.